देखो एक्सरसाइज 9.1 बात कर रहा है ARITHMETIC PROGRESSION, मतलब समांतर श्रेणी। अब देखो समांतर श्रेणी होती क्या है। समांतर का मतलब होता है सम धन अंतर, और ये श्रेणी हो गई मतलब सीरीज। तो मतलब ऐसी श्रेणी जिसके प्रत्येक पद के बीच जो अंतर हो क्या होना चाहिए, समान होना चाहिए। जैसे एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, डॉट डॉट डॉट, कितने का अंतर है, एक का। जैसे दो, चार, छः, आठ, दस, कितने का अंतर है, सबके पद के बीच दो का अंतर है, तो कैसी हो गई समांतर। जैसे हो गई पाँच, दस, पंद्रह, बीस, पच्चीस, इस प्रकार कुछ भी हो सकता है, लेकिन अंतर प्रत्येक पद के बीच क्या होना चाहिए, समांतर होना चाहिए, समान होना चाहिए अंतर। अब देखो ये तो बात हो गई किसका नाम की। जो जनरल श्रेणी होती है, समान श्रेणी होती है, ठीक है, जनरल सीरीज, वो हमारी होती है A, A plus B, A plus two B, हाँ A plus D, A plus two D, A plus three D, A plus four D, और ऐसे चलता रहता है जितने पद दिए गए हों। फार्मूला होता है जनरल टर्म का, व्यापक पद का टी एन बराबर होता है A plus N minus one into D. अब देखो ए क्या है, ए जो होता है वो होता है प्रथम पद, प्रथम पद हमारा होता है ए। डी क्या है, डिफरेंस, डिफरेंस मतलब अंतर, जो सर्वांतर आता है, सर्वांतर जिसको बोलते हैं कॉमन डिफरेंस, उसको लिखते हैं डी से, ठीक है। एन क्या है, ये है एनवा पद। अगर पांच पद दिए गए हैं तो पांचवा पद ही तो लास्ट पद होगा, तो इसलिए लास्ट पद को भी हम लोग यही लिख देते हैं। लास्ट पद का जो फार्मूला होता है, लास्ट टर्म, अंतिम पद, वो भी होता है एल बराबर A plus N minus one into D. ये समझ में आया क्यों हुआ, क्योंकि अंतिम पद एनवा पद, पांच पद हैं तो पांचवा पद या अंतिम पद दोनों बात एक ही होगी, इसलिए लगा दिया गया। लेकिन इससे हम लोग क्या कर सकते हैं, कोई भी पद निकाल सकते हैं। जैसे हमें निकालना था कौन सा पहला पद, फार्मूला था टी एन बराबर A plus N minus one into D. हमें चाहिए था कौन सा पद, पहला पद, तो टी वन निकालेंगे तो ए प्लस यहाँ वन रखेंगे, one minus one into D हो जाएगा जीरो, जीरो का डी में मल्टीप्लाई करेंगे कितना आएगा, जीरो आएगा, इंटू ए हो गया, तो पहला पद हमारा क्या हो गया, ए हो गया।
ऐसे अगर दूसरा पद निकालेंगे तो यहाँ पे रखेंगे टू, तो टू में एक जाएगा, क्या बचेगा, वन बचेगा। वन का डी में गुणा करेंगे डी आएगा तो ए प्लस डी आ जाएगा। थ्री तीसरा पद निकालेंगे तो ए प्लस टू डी आएगा। चौथा पद निकालेंगे ए प्लस थ्री डी आएगा। इस प्रकार ये हमारी श्रेणी बन जाएगी। अब देखो बात करते हैं हम लोग, बढ़ते हैं एक्सरसाइज की ओर। देखिए पहला क्वेश्चन कह रहा है एक से छः तक के अनुक्रमों में प्रत्येक के प्रथम पांच पद लिखिए जिनका एनवां पद दिया गया है। पहला देखिए ए एन आपको दे रहा है, कह रहा है N N plus one, N N plus one, कह रहा है प्रथम पांच पद लिखिए। तो प्रथम पद होगा टी वन, जब यहाँ पे ए एन, ए एन हो गया, ए वन हो गया प्रथम पद। जब यहाँ पे वन रखा तो जहाँ जहाँ एन दिया गया वहाँ वहाँ वन रख दो, तो यहाँ पे वन रख देंगे, यहाँ वन प्लस वन रखेंगे, वन और प्लस वन टू, टू का एक में मल्टीप्लाई करेंगे कितना आएगा, टू आ जाएगा। इसके बाद क्या करेंगे, ए टू निकालेंगे। ए टू जब निकालेंगे तो यहाँ टू रखेंगे, यहाँ टू रखेंगे तो टू और टू प्लस वन थ्री और थ्री टू या कितने हो गए, सिक्स हो गए, तीन दूनी छः। ऐसे ए थ्री निकालेंगे तो यहाँ पे जब थ्री रखेंगे तो यहाँ भी थ्री, तो थ्री और थ्री प्लस वन तो ये हो गया तीन और एक चार, चार का तीन में गुणा करेंगे चार तीन बारह। ए फोर निकालेंगे आएगा यहाँ पे फोर, फोर प्लस वन बराबर हो गया चार एक पाँच, पाँच चौको बीस, बीस आ जाएगा। बात समझ में आई? बस एनवा पद जो निकालना है पाँच तक निकालने हैं तो, तो पाँच तक निकाल लो, आ जाएगा पाँच, पाँच प्लस वन बराबर पाँच एक छः, छः पंचे तीस, तीस आ गया। ठीक है, बात समझ में आई? तो ये आ गया क्या, पहला क्वेश्चन हो गया। दूसरा देखो इसी प्रकार है, दूसरा देखिए second number question. Second number question में आपसे कह रहा है, कह रहा है ए एन बराबर है एन, ए एन बराबर है N upon N plus one. प्रथम पद निकालेंगे ए वन बराबर तो यहाँ पे हो जाएगा one upon one plus one मतलब एक बटे दो। दूसरा पद निकालेंगे ए टू बराबर वन अपॉन यहाँ होगा वन प्लस वन, दो प्लस वन बराबर एक बटे तीन। ठीक है, फिर निकालेंगे ए थ्री बराबर, ए थ्री बराबर निकालेंगे तो यहाँ रखेंगे three upon three plus one बराबर हो जाएगा तीन बटे चार, यहाँ पे दो रखेंगे दो बटे तीन। ठीक है, फिर निकालेंगे ए फोर, तो ए फोर निकालेंगे तो four upon four plus one क्या हो जाएगा चार बटे पाँच। ए फाइव निकालेंगे तो यहाँ पे आएगा इनकी जगह फाइव, यहाँ भी इनकी जगह फाइव प्लस वन पाँच बटे छः। इस प्रकार ये क्या हो गए, पांचों पद हो गए। ठीक है, इसके बाद बात करते हैं इसके तीसरे नंबर क्वेश्चन की ओर। तो तीसरा क्या दे रहा है, ए की प-, ए एन बराबर टू की पावर एन, यही तो है। अब इसको देखो करेंगे प्रथम पद ए वन बराबर तो टू की पावर वन बराबर टू, ए टू बराबर टू की पावर टू कितना आ जाएगा दो दूनी, ए की पावर तीन बराबर दो की पावर तीन बराबर आठ। ये हो गया तीसरा पद। तीसरे पद के बाद चौथा पद निकालेंगे, ए फोर, ए फोर जब निकालेंगे तो टू की पावर हो जाएगा फोर मतलब सोलह। ए की पावर फाइव होगा तो ए की पावर फाइव मतलब दो की पावर फाइव तो हो जाएगा कितना बत्तीस। इस प्रकार हो जाएंगे। ये अभी ये नहीं कह रहा इसमें पहले में पूरे क्वेश्चन में कि ये समांतर श्रेणी में है गुणोत्तर श्रेणी में, केवल एनवा पद दे रहा है, पहला पद निकालना है क्योंकि ये गुणोत्तर श्रेणी बन रही है, ये समांतर श्रेणी पीछे वाली बन रही थी। तो इस प्रकार अभी केवल एनवे पद से तुम्हें मतलब है, इसमें नहीं अंतर चेक करना क्योंकि इसमें दो का है, फिर चार का है, फिर आठ का है, फिर सोलह का है, ठीक है। तो अभी केवल एनवा पद कह रहा है तो केवल एनवे पद पे फोकस करेंगे। इसके बाद हम लोग बढ़ेंगे जो श्रेणी में जो कुछ कहेगा। इसके बाद देखो तीन के बाद क्वेश्चन नंबर चार, चार नंबर क्वेश्चन देखिए कह रहा है ए एन बराबर two n minus three, A N बराबर two n minus three upon six. N बराबर एक रखेंगे तो एन बराबर एक मतलब ए वन, तो यहाँ पे एक रखेंगे तो दो गुणा एक माइनस तीन बटे छः, दो एकम दो माइनस तीन में दो जाएंगे बचेगा माइनस एक बटे छः। ए टू निकालेंगे, यहाँ पे टू रखेंगे तो दो गुणा दो माइनस तीन बटे छः, दो दूनी चार, चार में तीन जाएंगे बचेगा एक, एक बटे छः। ए थ्री निकालेंगे, यहाँ थ्री रखेंगे तो दो गुणा तीन माइनस तीन बटे छः, तीन दूनी छः में तीन जाएंगे बचेगा तीन, तीन बटे छः मतलब एक बटे दो। ए फोर निकालेंगे क्या आएगा two into four minus three by six, चार दूनी आठ, आठ में तीन जाएंगे बचेगा पाँच बटे छः। ए फाइव निकालेंगे आएगा दो गुणा पाँच माइनस तीन बटे छः, पाँच दूनी दस, दस में तीन जाएंगे बचेंगे सात, सात बटे छः आ जाएगा, ठीक है। ये हो गया इस क्वेश्चन के आंसर। इसके बाद बढ़ते हैं इसका पाँच नंबर क्वेश्चन की ओर। पाँच नंबर दे रहा है, कह रहा है ए एन बराबर जो है, ए एन बराबर माइनस वन की पावर दे रहा है, एन माइनस वन और फाइव की पावर एन माइनस वन और पाँच की पावर एन प्लस वन, ये दे रहा है। देखो इसको सॉल्व करेंगे, ए की पावर करेंगे वन, ए की पावर वन करेंगे तो ये आएगा वन, वन में वन जाएगा जीरो, या वन माइनस वन ये पाँच की पावर वन प्लस वन, तो ए वन जो आएगा वो वन में वन जाएगा जीरो बचेगा। किसी की पावर जीरो हो तो क्या आता है वन आता है, तो ये हो गया वन, वो भी प्लस का आएगा क्योंकि जीरो एक सम संख्या होती है। और एक में एक जोड़ेंगे तो क्या आएगा दो आएगा, पाँच की पावर दो का मतलब पच्चीस, तो पच्चीस का एक में गुणा करेंगे कितना आएगा पच्चीस आ जाएगा। ए टू निकालेंगे तो यहाँ पे रखेंगे टू, तो माइनस वन की पावर टू माइनस वन और पाँच की पावर दो plus one, two plus one, यहाँ बचेगा एक, माइनस का एक है तो माइनस का आएगा, पाँच एक छः, दो एक तीन, पावर हो गई पाँच की तीन, तीन का मतलब होता है एक सौ पच्चीस, तो एक सौ पच्चीस आ जाएगा। ऐसे ए थ्री निकालेंगे, ए फोर निकालेंगे और ए फाइव निकाल लेंगे इसी तक, ऐसे ही कर लेंगे। और सिक्स नंबर क्वेश्चन आप लोग स्वयं करेंगे, ठीक है। एक क्वेश्चन छोड़े दे रहे हैं। देखो जो ये सात से दस तक क्वेश्चन दे रहा है, इसमें आपसे ये कह रहा है कि जो पद दिया गया है, एनवा पद दिया गया है, आपको कह रहा है वांछित पद ज्ञात कीजिए, मतलब उसके सम्मुख जो दिया गया है वो पद ज्ञात करना है। तो देखो इसमें एनवा पद था, इतने आपको निकालना है, ए सत्रह मतलब सत्रहवां पद और चौबीसवां पद निकालना है, ठीक है। तो निकालेंगे ए सेवनटीन, तो जब यहाँ सेवनटीन रखा, सत्रह रखा, तो यहाँ भी सत्रह रखेंगे, तो चार गुणा सत्रह माइनस तीन, सत्रह चौको हो जाएंगे अड़सठ, और अड़सठ में तीन जाएंगे कितना बचेगा पैंसठ, तो इसका आंसर क्या आ गया पैंसठ, ये आ गया ए सत्रह, ठीक है। इसके बाद क्या करेंगे, ए चौबीस निकालना है, जब ए चौबीस निकालेंगे तो ए यहाँ ट्वेंटी फोर, चौबीस रखेंगे तो यहाँ भी चौबीस रखेंगे, तो चार गुणा चौबीस माइनस तीन, चौबीस चौको छियानवे, छियानवे में तीन जाएंगे कितने बचेंगे तिरानवे, ये चौबीस क्या आ गया तिरानवे, ठीक है, आ रहा आंसर। इसके बाद देखो इसमें कह रहा है आठ नंबर में एनवा पद इतना दे रहा था और आठवें में पूछ कौन सा रहा था, से सातवां पद पूछ रहा है, तो देखो सात रखेंगे इनकी जगह पे ए सेवन, तो यहाँ पे सेवन की पावर दो और दो की पावर सेवन, सात की पावर दो का मतलब होता है सात सत्ते उनचास और दो की पावर सात का मतलब होता है एक सौ अट्ठाईस, ठीक है। दो की पावर छः का मतलब चौंसठ, दो की पावर छः का मतलब चौंसठ और चौंसठ दूनी एक सौ अट्ठाईस। इसके बाद देखो इसमें ये एनवा पद दे रहा है और नाइन्थ पद पूछ रहा है, नौवां पद, तो इसमें निकालेंगे ए नाइन, ए नाइन जब निकालेंगे माइनस वन, नौ माइनस वन, यहाँ फिर नौ की जगह नौ इंटू तीन, नौ में एक जाएंगे कितने बचेंगे आठ, और आठ होती है सम संख्या, सम संख्या जब माइनस की पावर हो तो आता है प्लस का आंसर, और वन की पावर चाहे इतनी करें वन ही आता है, नौ की पावर तीन का मतलब होता है सात सौ उनतीस, तो इस क्वेश्चन का आंसर हो गया सात सौ उनतीस। इसके बाद इसका ए बीस निकालना है, तो ए बीस बीसवां पद यहाँ पे रखेंगे बीस, बीस माइनस दो और यहाँ रखेंगे बीस प्लस तीन, ये बचेगा बीस में दो जाएंगे अठारह, अठारह दूनी छत्तीस, तीन सौ साठ आ जाएगा, और ये आपका आ जाएगा तेईस, तो तीन सौ साठ बटे तेईस, ये हो गया दस नंबर क्वेश्चन का आंसर। देखो ग्यारह से तेरह तक कह रहा है आपसे कि पांच पद, प्रथम पांच पद ज्ञात कीजिए और श्रेणी भी ज्ञात करना है। तो देखो इसको सॉल्व करेंगे, देखो ए वन दे रहा है ये आपको और ए एन दे रहा है आपको three A N minus one plus two दे रहा है, और इसमें ये कह रहा है एन का जो मान लेना है वो क्या करना है, एक से बड़ा लेना है। तो देखो टू लेंगे तो ए टू जब लेंगे तो थ्री, यहाँ टू रखेंगे तो two minus one plus two, तो ए टू जो आएगा वो आएगा थ्री, एक power two minus one one हो जाएगा प्लस टू हो जाएगा। तो यहाँ पे रखेंगे कितना तीन, तो जब तीन रखेंगे तो three into three plus two, तीन त्रिक नौ दो क्या हो गया ग्यारह, ये क्या आ गया ए टू आ गया। ऐसे ए थ्री लेंगे, जब ए थ्री लेंगे तो यहाँ पे कितना रखेंगे थ्री, तीन में एक जाएगा कितने बचेंगे? दो। तो ये आ गया तीन ए टू प्लस वन और प्लस टू। और यहाँ पे ए टू की जगह कितना रखेंगे? ए टू बराबर आया ग्यारह। तो जब ग्यारह रखेंगे, ग्यारह तीन तैंतीस और तैंतीस और दो कितने हो जाएंगे? तैंतीस दो पैंतीस, तो ए थ्री आ गया पैंतीस। ऐसे ए फोर निकालेंगे, जब ए फोर हम लोग निकालेंगे तो यहाँ पे रखेंगे कितना? फोर। तो फोर माइनस वन कितना बचेगा? थ्री। तो ए थ्री ए कितना आएगा? थ्री प्लस वन। और ए थ्री की जगह कितना रखेंगे? पैंतीस। पैंतीस तिया कितने होते हैं? एक सौ पाँच। एक सौ पाँच में ये दो जोड़ेंगे, दो है, ठीक है। तो एक सौ पाँच में दो जोड़ेंगे कितना हो जाएगा? एक सौ सात। फिर कह रहा था एक ए कौन सा निकालना है? पांचवा पद, तो ए फाइव लेना है। पांचवा पद जब यहाँ पे पाँच रखेंगे तो पाँच में एक जाएंगे, क्या बचेगा? चार। तो थ्री ए की power A four plus two, A four बराबर रखेंगे एक सौ सात। एक सौ सात में जब हम लोग तीन का गुणा करेंगे तो कितना आएगा? तीन सौ इक्कीस प्लस दो, तो ए फाइव क्या हो जाएगा? ए फाइव जो होगा वो हमारा हो जाएगा तीन सौ तेईस हो जाएगा। तो प्रथम पांच पद आ गए और श्रेणी कह दे तो श्रेणी यही वाली श्रेणी हो गई। क्या हो गई श्रेणी? पहला पद क्या था? तीन। दूसरा पद क्या था? ए टू जो आया था वो ग्यारह, फिर आया पैंतीस, फिर आया एक सौ सात और फिर आएगा कितना? तीन सौ तेईस। बात समझ में आई? ये हो गया इस क्वेश्चन का, ऐसे डॉट डॉट ये श्रेणी चलती रहेगी। इसके बाद देखो इसमें बात करें, ए वन भी दो दे रहा है, ए टू भी दो दे रहा है, ठीक है। आपसे ये कह रहा है ज्ञात करना है, ए एन का मान लेना है, दो से बड़ा लेना है। तो पहला पद पता हो गया, दूसरा पद पता हो गया, दो है, तीसरा पद लेंगे ए थ्री। ए थ्री जब लेंगे तो A three minus one minus one, तो तीन में एक जाएगा कितने बचेंगे? दो। तो हो जाएगा ए टू माइनस वन और टू कितना था? टू के, तो टू माइनस वन क्या हो जाएगा? वन आएगा। अब इसमें ये ना सोचना समांतर श्रेणी कह रहा है, कौन सी श्रेणी कह रहा है, उसमें ये कह रहा है कि केवल श्रेणी बात कर रहा है, अभी कोई नहीं बात जिक्र कर रहा है कि समांतर है कि गुणोत्तर है कि ऋणात्मक है। ऐसे ए फोर लेंगे, जब यहाँ चार रखेंगे, चार में एक जाएगा तीन बचेगा और माइनस वन, और तीसरा पद है वन माइनस वन क्या हो जाएगा? जीरो हो जाएगा। इसके बाद ए फाइव लेंगे, जब पांचवा पद लेंगे तो पाँच में एक जाएगा चार, चार माइनस वन, तो चार माइनस वन कितना हो जाएगा? ए की power four minus one, A four minus one, तो ए फोर दे रहा था जीरो माइनस वन क्या आएगा? Minus one. अब कह रहा श्रेणी, तो श्रेणी हमारी क्या बन गई? श्रेणी यही बन गई दो कॉमा दो, फिर दे रहा है तीसरा पद क्या आया था? एक, फिर जीरो, फिर माइनस वन, ऐसे चलता रहेगा। ये हो गया इस क्वेश्चन का आंसर, ठीक है। इसके बाद बात करते हैं इसकी, ए वन ए टू दे रहा है, सेम इसी तरीके कर लोगे।
बस तेरह तक हो गए कंप्लीट। चौदह नंबर क्वेश्चन देखिए, देखो ध्यान दो इधर, फोर्टीन नंबर क्वेश्चन दे रहा है, ए वन दे रहा है, ए टू दे रहा है, ए एन आपको ये दे रहा है, कह रहा है A N plus one upon N ज्ञात करना, जबकि एन बराबर क्या है, वन है। तो एन बराबर वन पर, एन बराबर वन पर जब हम लोग निकालेंगे तो कैसे सॉल्व करेंगे हम लोग, यहाँ पे लिखेंगे वन, तो A one plus one upon A one, A two upon क्या हो गया, ए वन। ए टू आपको क्या दे रहा था, ए टू दे रहा था वन, और ए वन भी कितना था वन, तो बराबर कितने के आ गया, वन के। ऐसे हम लोग ए टू जब निकालेंगे, यहाँ पे एन बराबर टू रखने पर, एन बराबर टू पर, टू कह रहा था, तो एन बराबर जब टू रखेंगे तो यहाँ पे कितना हो जाएगा, टू प्लस वन, तो two plus one upon A two क्या हो गया, A three upon A two हो जाएगा। अब देखो ए टू लेंगे तो ए टू ए थ्री तो आपको पता नहीं है, तो ए थ्री निकालने के लिए इसका सहायता लेंगे ए एन वाला फार्मूले का, और ए एन वाला फार्मूला था ए एन माइनस वन, तो ये हो जाएगा, यहाँ पे रखेंगे जब थ्री ले रहे थे, देखो एन प्लस वन ऐसे ले लो सीधे, ये आ गया दो प्लस एक तीन आया, ठीक कोई दिक्कत नहीं। ए थ्री, ए थ्री की जगह रखेंगे ए एन माइनस वन, तो तीन माइनस एक ये हो जाएगा टू, यहाँ पे लेंगे तीन माइनस दो तो क्या होगा ए वन, और अपॉन ए टू दे ही रहा है, एन बराबर टू लिया था, हाँ ठीक था। A two plus A one, तो ये दोनों एक एक हैं, तो एक प्लस एक अपॉन एक बराबर आ गया कितने के, दो के। ऐसे ए थ्री करेंगे, तीन एन बराबर तीन लेने पर, जब एन बराबर हम लोग तीन लेंगे तो देखो पहले तो ए थ्री निकाल लो सबसे पहले आसान करने के लिए। जब ए तीन निकालेंगे तो ये क्या होगा, ए थ्री बराबर ए थ्री माइनस वन हो जाएगा फोर, एन बराबर कितना ले रहे हैं, तीन ले चुके थे ना, दो ले चुके थे केवल, तो एन बराबर तीन लेने पर, एन बराबर तीन लेने पर ए एन निकाल लो, ए थ्री पहले, जब ए थ्री निकालेंगे तो यहाँ पे रखेंगे थ्री माइनस वन तो होगा ए टू, यहाँ पे रखेंगे थ्री माइनस वन क्या हो जाएगा ए वन, और A three plus A one कितना आएगा, ये भी था एक, ये भी एक, प्लस का है प्लस लगा दिया, आ गया दो, ए थ्री आ गया ये, ए फोर निकाल लो, अब निकालो ये, यहाँ पे रखेंगे थ्री, इसमें तो तीन और एक चार, ए की पावर फोर, ए फोर, यहाँ होगा ए थ्री, ए फोर जब निकालेंगे तो फिर इसकी सहायता लेंगे, या पहले यहाँ पे ए फोर निकाल लो, जब ए फोर निकालेंगे तो यहाँ पे रखेंगे चार में एक जाएगा, कितने बचेंगे तीन, प्लस चार में दो जाएंगे बचेगा दो, और ए थ्री हमारा आया है दो और ए टू दे रहा था कितने के, वन के, तो ये हो जाएगा वन इक्वल कितने के हो जाएगा, थ्री के। अब निकालेंगे एन बराबर तीन पर यहाँ पे रखेंगे A N plus one upon A N का मान निकालना है तो तीन और एक चार, तो ए तीन प्लस एक अपॉन ए थ्री, तो ये आ गया A four upon A three, A four आया है तीन और ए ए थ्री कितना आया है दो, तीन बटे दो। अब देखो अब क्या लेंगे, चार लेंगे ऐसे ही, फिर एक बार क्या करेंगे, पाँच लेंगे, तो इस प्रकार इस क्वेश्चन को कंप्लीट कर लेंगे। इतना कर लेना सर।